एवरीवन, स्वागत है आपका 70 BPSC के लिए। और हमारा अभी जो क्लासेस होगा वो होगा साइंस एंड टेक के ऊपर। और आपको पता ही है कि साइंस एंड टेक के ऊपर हम द हिंदू का, अ, करंट अफेयर्स ले रहे हैं। ऐसा कहीं नहीं करवाया जा रहा। मैं बार-बार कह रहा हूँ, आपको लग रहा होगा एक ही चीज़ बार-बार क्यों बोला जा रहा है। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप किसी भी यूट्यूब पे चले जाओ, किसी भी करंट अफेयर्स के सेशन में चले जाओ, पेड या अनपेड पे आप देखो तो ऐसा नहीं कराया जा रहा है। द हिंदू बोल देंगे लेकिन आप पता नहीं कहाँ से करंट अफेयर्स लेते हैं। देखो द हिंदू में आप देखो 2 अगस्त 2024 पे न्यूज़ है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के ऊपर, ठीक है। तो हमें पता होना चाहिए ना जीएम क्रॉप्स होता है क्या, उनका परमिशन कौन देता है ये पता होना चाहिए। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स होता कैसे, उसके जीन में एडिट कर देते, ठीक है। जीन में अगर कोई क्रॉप्स है उसके जीन में एडिट करके न्यू जीन को, अ, न्यू जीन को वहाँ पे प्लेस करते हैं। अब जीन क्या होता है, मैंने पिछले क्लास में बताया था कि अगर कोई एक डीएनए है उसका एक छोटा सा पार्ट को हम लोग जीन बोलते हैं, ठीक है। और डीएनए किसका पार्ट है, क्रोमोसोम्स का। क्रोमोसोम्स किसमें होता है, न्यूक्लियस में। न्यूक्लियस किसमें होता है, सेल में, ठीक है। तो ये सब आपको मैंने पिछले क्लास में बताया। चलो देखते हैं जीएम क्रॉप्स। तो देखो अगर परमिशन देखे ना तो वो कौन देखा है, जीईएसी कमिटी है एक। कौन सा कमिटी है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्राइजल कमिटी जो है वो परमिशन देता है कि आप जीएम क्रॉप्स लगा सकते हो, लगा सकते हो, क्योंकि जीएम क्रॉप्स क्या है ना, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स है, तो हर कोई, अ, किसी भी क्रॉप्स का जीएम क्रॉप्स नहीं लगा सकता है, ठीक है। उसके लिए आपको परमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है, from the concern department that is GEAC, ठीक है। अब ये किसके अंदर है, ये M O E F C C के अंदर है, ministry of environment forest and climate change के अंदर है ये मिनिस्ट्री, आप याद रखना। और अंडर ई पी ए एक्ट है, ई पी ए मतलब होता है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर। ये दो चीज़ आप बिल्कुल ध्यान रखना। परमिशन ये देता है, लेकिन परमिशन फॉर इंपोर्ट, इंपोर्ट मतलब बाहर से मंगाना, और सेल के लिए F S S I A A I देता है, मतलब food safety standard authority of India देता है। मैं समझ, समझा पा रहा हूँ, आई गेस आप समझ पा रहे हो कि परमिशन किसके लिए। परमिशन अगर आपको इस जीएम क्रॉप्स को अपने खेत में लगाना है, जस्ट इमेजिन लगाना है, ठीक है, तो हमको परमिशन देगा जीएसी। लेकिन उस चीज़ को हमें अगर बाहर विदेश से मंगाना है या किसी कोई जीएम क्रॉप्स को हमें बेचना, अगर हमने परमिशन ले लिया उगाने का, अब हमें बेचना, तो हमें परमिशन लेना लेगा फूड सेफ्टी से, क्योंकि फूड सेफ्टी उसको चेक करेंगे ना कि ये सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है कि नहीं, ठीक है। आई होप समझ में आया होगा, ठीक है। There are an array of crops, बहुत सारे क्रॉप्स है, brinjal, tomato, maize, chickpea, in various stages trials that employs transgenic, transgenic technology. अब ये ट्रांसजेनिक टेक्नोलॉजी क्या होता है, जो भी जीएम क्रॉप से जो क्रॉप्स आता है ना, उस टेक्नोलॉजी को हम लोग जीएम तो मॉडिफाई क्रॉप्स है ना, उस टेक्नोलॉजी को हम लोग क्या बोलते हैं, जीएम क्रॉप्स जिस टेक्नोलॉजी से आता है उस टेक्नोलॉजी को क्या बोलते हैं, ट्रांसजेनिक टेक्नोलॉजी बोलते हैं। डेफिनेटली ये एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। However the cotton remains the only transgenic crop that is being commercially cultivated in India. तो जीएम क्रॉप्स में जो कॉटन है ना, बीटी कॉटन, उसका नाम है बीटी कॉटन। वो अब समझ जाओ आप कि बीटी कॉटन ही ऐसा ट्रांसजेनिक क्रॉप है जो कॉमर्शियली कल्टीवेटेड होता है इंडिया, बाकी कोई नहीं होता, ये ध्यान पे रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनेमिया। अनेमिया न्यूज में anaemia prevalence in the eight state found to be over estimated, ठीक है। तो अनेमिया का देखो, जब भी कोई टॉपिक है ना उसके बारे में आपसे पूछेगा कि अनेमिया क्या होता है, तो अनेमिया मेनली खून की कमी से होने से होता है, लेकिन थोड़ा और टेक्निकल जानते हैं तो होता क्या है ना, हेमोग्लोबिन जो ब्लड का होता है ना वो डिक्रीज हो जाता है, decrease in the level of the haemoglobin. Haemoglobin किसमें होता है? आरबीसी में होता है। आरबीसी रेड क्यों होता है? रेड ब्लड सेल क्या क्यों होता है? दो सेल होता है। देखो आरबीसी होता है, एक डब्ल्यूबीसी होता है, व्हाइट ब्लड सेल। सेल का जो कंपोनेंट अभी पढ़ाएंगे नेक्स्ट लेक्चर में तो आपको बताएंगे। इतना याद रखो कि आरबीसी जो रेड होता है वो हेमोग्लोबिन के कारण होता है, तो आरबीसी का डिक्रीज होना, आरबीसी के अंदर जो हेमोग्लोबिन है ना उसका डिक्रीज होने लगता है, मतलब एनीमिया मतलब समझो खून का कमी होने लगता है, ठीक है। मेनली ये वुमेन्स में देखा जाता है, ठीक है। Cause by deficiency of iron, किस किस के डेफिशिएंसी से होगा? देखो हेमोग्लोबिन तो कम होता है, लेकिन एनीमिया होता किस कमी से? आयरन के कमी से होता है, विटामिन बी ट्वेल्व के कमी से होता है और फॉलिक एसिड से होता है, ठीक है। अब देखो आयरन का डेफिशिएंसी होगा ना तो साइज ऑफ आरबीसी डिक्रीज होगा। मान लो, मान लो अगर दो, देखो आयरन के डेफिशिएंसी भी से भी होता है, फॉलिक एसिड से भी होता है। अगर आयरन के डेफिशिएंसी अगर से किसी को एनीमिया हुआ तो उसका आरबीसी पहले इतना बड़ा था तो इतना छोटा हो जाएगा। लेकिन अगर मान लो फॉलिक एसिड की कमी से होगा, ठीक है, फॉलिक एसिड के डेफिशिएंसी की कमी होगा तो आरबीसी का साइज बढ़ जाएगा। आपको लग रहा होगा मैं क्या बायो चिपका रहा हूँ आपको, डेफिनेटली बायो जो है ना, साइंस एंड टेक जो है ना, साइंस अगर पढ़ोगे ना तभी साइंस एंड टेक समझ में आएगा, बार बार कह रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि एनीमिया अगर न्यूज में है तो ये आप कह रहे हो साइंस एंड टेक है सर आप क्या पढ़ो, मैं साइंस एंड टेक में आपको टेक भी पढ़ा रहा हूँ, साइंस भी पढ़ा रहा हूँ, जब तक इंटर कनेक्टेड नहीं होगा नहीं समझ में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं the untapped potential of stem cell in the menstruation blood. देखो अब, अब है क्या ना कि स्टेम सेल के बारे में सारे सेल पढ़ लियो, स्टेम सेल आपको डेफिनेटली नहीं पता होगा स्टेम सेल होता क्या है, तो समझ लो स्टेम सेल होता क्या है। Have potential to convert into different types of cell, ठीक है, इन आवर बॉडी। तो स्टेम सेल के पास पोटेंशियल होता है कि डिफरेंट टाइप ऑफ सेल में वो कन्वर्ट कर जाता है, ठीक है। लेकिन बनता कैसे स्टेम सेल? जब एग और स्पर्म जो है ना मर्ज होता है, समझ लो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, जब एग और स्पर्म मर्ज होता है, जब बच्चा, बच्चा जो होता है ना, बच्चा बनने का जो प्रोसेस है वो है actually when egg and sperms merge a zygote is form, zygote form होता है, उस जायगोट से फर्दर एम्ब्रॉयज बनता है, ठीक है। उस एम्ब्रॉय के अंदर इनिशियल सेल जो होता है ना उस एम्ब्रॉय का, वो स्टेम सेल होता है। फिर से समझो, एग और स्पर्म जब मर्ज करता है, ठीक है, फ्यूज होता है, तो जायगोट का फॉर्म होता है, ठीक है। उस जायगोट के बाद क्या फॉर्म होता है, एम्ब्रॉयज का फॉर्म होता है, और उस एम्ब्रॉयज के अंदर जो इनिशियल सेल है that is called stem cell. Stem cell का दो टाइप्स होता है, ठीक है।
एक होता है एडल्ट सेल, एक होता है embryonic cell. Embryonic cell found in the umbilical cord और इस ये फाउंड होता है बोन मैरो में, ठीक है। तो इतना ही जानना है आपको, ठीक है। डिजीज कॉज बाय मॉस्किटो, ये मुझे लगा कि इंपॉर्टेंट है। तो देखो एडीज मॉस्किटो के कारण डेंगू होता है, चिकनगुनिया होता है, जीका येलो फाइबर होता है, जीका होता है येलो फाइबर होता है। एनोफिलीज मॉस्किटो के कारण मलेरिया होता है, ठीक है। क्यूलेस मॉस्किटो के कारण जापानीज इन्फेलेटिस होता है जो बिहार में होता है, चमकी बुखार, दैट इज कॉल्ड चमकी बुखार, जिसमें मुजफ्फरपुर में बहुत सारे लोग बच्चे मरे थे, चमकी बुखार, ठीक है। आई होप समझ पा रहे हो, ये चमकी बुखार है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद सैंडी फ्लाई के कारण काला आजार होता है। ये आपको मैच द फॉलोइंग में पूछ सकता है और डेफिनेटली आपने आपको रेडी रखो, ठीक है। अब देखो कोविड क्या Z N one point J J N point one variant जो है ना, अब आपसे एग्जाम में पूछ दिया कि जे एन पॉइंट वन क्या है, तो आपको पता होना चाहिए एक वेरिएंट है कोविड नाइन्टीन का, ठीक है, कोविड नाइन्टीन का वेरिएंट है, ठीक है। W H O declare as a variant of interest, V O I इसको डिक्लेयर किया है, ठीक है। J Z N point one variant जो है distinct from a parent lineage, ठीक है। तो देखो ये क्या है ना, इस, इसका जो है ना B A B A point two point eight six नाम भी इसका रखा गया है इसके पेरेंट लीनिएज का, और ये कॉमनली पायरोला कहलाता है, ठीक है। अब देखो स्ट्रेन क्या होता है, new variant of different functional properties to the original virus. Original virus से न्यू वेरिएंट का डिफरेंट फंक्शनल प्रॉपर्टीज होगा, दैट इज कॉल्ड स्ट्रेन, ठीक है। अब देखो वर्ल्ड का फर्स्ट एंड इंडिया के indigenous developed DNA based vaccine क्या है, जैकोविड, ठीक है। उसके बाद इंडिया का first protein sub unit vaccine COVID nineteen के लिए क्या है, Corbevax V A X T M, ठीक है। इसको याद रखना, ये पूरा का पूरा आपका क्या क्या है, एक वन लाइनर है, ठीक है। India India indigenous develop M R N A vaccine क्या है, जिमोक वैक नाइन्टी टी एम। हल्का फुल्का ध्यान पे रखोगे याद रहेगा, एक दो बार पढ़ोगे तो। इंडिया फर्स्ट इंट्रासल, इंट्रासल मतलब नाक से देने वाला जो वैक्सीन है कोविड नाइन्टीन का, वो क्या इनकोवैक है, ठीक है। India first Omicron booster vaccine based on M R N A platform क्या है, जिम जिमकोवैक है, ठीक है। ये लास्ट है, ठीक है, लास्ट दो टॉपिक बचा है। देखो टीबी के ऊपर बार बार न्यूज आ रहा है, टीबी के बारे में बस इतना समझो, टीबी क्यों होता है, किस कारण से होता है, सब पता है आपको। बस इतना समझो कि वर्ल्ड का टारगेट 2030 और इंडिया का टारगेट 2025 है। ध्यान पर रखना, 2025 तक इंडिया एलिमिनेट करने का बात कर रहा है, जबकि वर्ल्ड स्तर पे डब्ल्यू एच ओ वगैरह का जो टारगेट है वो 2030 है, ठीक है। आई सी एम आर हमेशा न्यूज में होता है। आई सी एम आर क्या होता है, देखो Indian Council of Medical Research, ठीक है, ये एफएक्स बॉडी है for the formulation and coordination and promotion of biomedical research. जितने भी बायोमेडिकल रिसर्च का उसका फॉर्मेशन, कोऑर्डिनेशन वगैरह जो आईसीएमआर देखता है, ये 1911 में बना था आईआरएफए के तहत। उसका पहले नाम था 1911 में I I R F A, Indian Research Foundation Authority. बाद में इसका नाम रीनेम करके आईसीएमआर दे दिया गया 1949 में जब हम आज़ाद हो गए, ठीक है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली और किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, Ministry of Health and Family Welfare. I hope कि आपको समझ में आया होगा। ये बिल्कुल साइंस एंड टेक है, और साइंस एंड टेक देखो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि साइंस एंड टेक है, जब जो भी मैंने यहाँ पे देखो साइंस एंड टेक हेल्थ, देखो जो भी आपको मैं दिखा रहा हूँ देखो science and tech and health, ठीक है, ये सब के सब साइंस एंड टेक है। देखो साइंस एंड टेक लिखा हुआ है, ठीक है, इसका मतलब है कि साइंस एंड टेक ही है ये। अभी और दिखाता हूँ, सब जगह साइंस एंड टेक, मैंने जानबूझ कर ये लगाया सो that कि आप समझ पाओ कि ये साइंस एंड टेक ही है। थैंक यू एवरीवन। ये थर्ड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको साइंस एंड टेक के फर्स्ट लेक्चर में आपको ये बताया था कि इतने तरह के मिसाइल्स हैं, क्रूज मिसाइल क्या होता है, बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है, डिफरेंस बताया था। पिछले क्लास में भी हमने साइंस एंड टेक डिस्कस किया था, इस क्लास में भी हम लोग साइंस एंड टेक ही डिस्कस कर रहे हैं। आने वाले और भी वीडियो साइंस एंड टेक के आएंगे। इधर नवंबर और अक्टूबर का न्यूज़ कंप्लीट हो चुका है आपका 2023 का मंथली न्यूज़ द हिंदू का, और नवंबर का भी एक, एक और वीडियो बचा है जो आज आपको मिल जाएगा, आज या कल में वो आपका कंप्लीट हो जाएगा नवंबर। फिर हम लोग दिसंबर पे जाएंगे, अभी एग्जाम में टाइम है तो ठीक है। Thank you everyone.